आदर जय श्री कृष्ण मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं विनायकी चतुर्थी की व्रत कथा, पूजा विधि और इसके महत्व के बारे में। तो दिनांक 24 जून 2020 बुधवार के दिन है विनायकी चतुर्थी। इस दिन इस व्रत को जो भी स्त्री पुरुष श्रद्धा के साथ करते हैं और श्रद्धापूर्वक व्रत कथा को श्रवण करते हैं, उनके जीवन में आने वाले सारे विघ्न, संकट, बाधाएं भगवान गणेश जी की कृपा से दूर हो जाते हैं और कार्य क्षेत्र में उनको विशेष सफलता मिलती है। तो मित्रों, पूरे वीडियो को आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तभी इसका संपूर्ण फल आपको मिलेगा। तो इस व्रत का उतना ही महत्व होता है जितना कि हिंदू धर्म के अन्य व्रतों का होता है। यह व्रत भगवान गणेश जी को समर्पित है। इस तिथि को गणेश जी का जन्मदिन माना जाता है। गणेश चतुर्थी के अलावा हर महीने में पड़ने वाले प्रत्येक चतुर्थी का अपना एक अलग महत्व होता है। तो आज हम गणेश चतुर्थी का व्रत क्या होता है, इसका महत्व क्या है, इसकी क्या व्रत कथा है, क्या पूजा विधि है, यह सब कुछ आज आपको हम बताने वाले हैं। तो विनायकी चतुर्थी क्या होती है? तो हिंदू कैलेंडर में प्रत्येक चंद्र माह में दो चतुर्थी पड़ती है। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार चतुर्थी भगवान गणेश जी की विशेष तिथि होती है। शुक्ल पक्ष के दौरान अमावस्या या अमावस्या के बाद की चतुर्थी को विनायक चतुर्थी के रूप में मनाया जाता है और कृष्ण पक्ष के दौरान पूर्णिमा या पूर्णिमा के बाद पड़ने वाली चतुर्थी को संकष्टी चतुर्थी के रूप में जाना जाता है। वैसे तो विनायक चतुर्थी का व्रत हर महीने में किया जाता है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण विनायक चतुर्थी भाद्रपद महीने में पड़ने वाली को माना जाता है। भाद्रपद माह में के विनायक चतुर्थी को गणेश चतुर्थी के रूप में विशेष रूप से माना जाता है। तो गणेश चतुर्थी पूरे विश्व में हिंदुओं के द्वारा भगवान गणेश जी के जन्मदिन के रूप में मनाई जाती है। खास करके महाराष्ट्र में यह पर्व पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। तो विनायक चतुर्थी का विशेष महत्व क्या है? विनायक चतुर्थी को वरद विनायक चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है। वरद का अर्थ होता है भगवान से किसी भी इच्छा को पूरा करने के लिए कहना। जो लोग इस व्रत का पालन श्रद्धापूर्वक करते हैं उन्हें भगवान गणेश जी ज्ञान व धैर्य का आशीर्वाद देते हैं। बुद्धि व धैर्य दो गुण ऐसे होते हैं जिनका महत्व मानव को युगों से ज्ञात है। जो कोई इन गुणों को अपने पास रखता है वह जीवन में प्रगति अवश्य करता है और जो कुछ भी वह चाहता है उसे प्राप्त कर लेता है। यानी जो व्यक्ति की मनोकामना होती है वह इस व्रत के करने से पूर्ण हो जाती है।
तो गणेश चतुर्थी की व्रत कथा इस प्रकार से है। इस दिन श्रद्धापूर्वक पूजन करने के पश्चात इस व्रत कथा को श्रवण करना चाहिए, जिससे भगवान गणेश जी की विशेष कृपा मिलती है। जीवन में आने वाले विघ्न, संकट, बाधाएं सभी दूर हो जाते हैं। तो गणेश चतुर्थी के संबंध में एक कथा जग में प्रसिद्ध है। कथा के अनुसार एक बार माता पार्वती जी के मन में एक ख्याल आता है कि उनका कोई पुत्र नहीं है। ऐसे में वे अपने मेल से एक बालक की मूर्ति बना करके उसमें जीव डाल देती है। इसके बाद वे कंदरा में स्थित एक कुंड में स्नान करने के लिए चली जाती है, परंतु जाने से पहले माता बालक को आदेश दे जाती है कि किसी भी परिस्थिति में किसी को भी कंदरा यानी गुफा में प्रवेश करने नहीं देना है। तो बालक अपनी माता के आदेश आदेश का पालन करने के लिए कंदरा के द्वार पर पहरा देने लगता है। कुछ समय बीत जाने के बाद वहां भगवान शिव जी आते हैं। शिव जैसे ही कंदरा के भीतर जाने के लिए आगे बढ़ते हैं, वह बालक उन्हें रोक देता है। शिवजी बालक को समझाने का प्रयत्न करते हैं, लेकिन वह उनकी एक भी बात नहीं सुनता है, जिससे क्रोधित होकर के भगवान शिव अपने त्रिशूल से बालक का शीश धड़ से अलग कर देते हैं। तो इस अनिष्ट घटना का आभास माता पार्वती जी को हो जाता है। वे स्नान करके कंदरा से बाहर आती है और देखती है कि उनका पुत्र धरती पर प्राणहीन पड़ा हुआ है, उसका शीश कटा हुआ है। तो यह दृश्य देख करके माता क्रोधित होती है, जिसे देख सभी देवी देवता भयभीत हो जाते हैं। तब भगवान शिव गणों को आदेश देते हैं कि ऐसे बालक का शीश लेकर के आओ जिसकी माता की पीठ उस बालक की ओर हो। तो गण एक हथिनी के बालक का शीश लेकर के आते हैं और शिवजी गज के शीश को बालक के धड़ में जोड़ करके उसे जीवित कर देते हैं। इसके बाद माता पार्वती जी शिवजी से कहती है कि यह शीश गज का शीश है, जिसके कारण सब मेरे पुत्र का उपहास उड़ाएंगे। तब भगवान शिवजी बालक को वरदान देते हैं कि आज से संसार इन्हें गणपति के नाम से जानेगा। इसके साथ ही सभी देव इन्हें वरदान देते हैं, सभी देव इन्हें आशीर्वाद देते हैं कि कोई भी मांगलिक कार्य करने से पूर्व गणेश जी की पूजा करना अनिवार्य हो जाएगा। इनकी पूजा के बिना कोई भी कार्य संपूर्ण नहीं माना जाएगा, कार्य में अवरोध बाधाएं अवश्य आएंगे। यदि ऐसा कोई नहीं करता है तो उसके कार्य में उसे सफलता नहीं मिलेगी। इस प्रकार से सभी देवताओं ने आशीर्वाद दिया। तो विनायक चतुर्थी की व्रत कथा इस प्रकार से संपन्न होती है। इसकी पूजा विधि इस प्रकार से है कि पूजन करने वाला या व्रत करने वाला जो व्यक्ति है, स्त्री हो या पुरुष हो, सूर्योदय से पहले उठ करके शुद्ध जल आदि से स्नान कर लेवें, स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद घर पर अथवा गणेश जी के मंदिर में भगवान गणेश जी की पूजा करने के लिए स्वच्छ वस्त्र धारण करें। पूजन आरंभ करते हुए साधक यानी व्रत करने वाले गणेश मंत्र का उच्चारण करके गणेश जी का आवाहन करें। फिर पुष्प, दुर्वा, चंदन, दही, मिठाई, फल, पान का बीड़ा, श्रीफल अर्पण करें। धूप, दीप, नैवेद्य अर्पण करें। विशेष करके मोदक और गुड़ का नैवेद्य अवश्य लगावें।
और शुद्ध घी का दीपक जला करके कर्पूर से भगवान गणेश जी की आरती उतारें और गणेश जी की इस व्रत कथा को श्रद्धापूर्वक सुन श्रवण करें। गणेश सहस्त्र नामावली का पाठ भी इस दिन करना अति उत्तम होता है। इससे भगवान गणेश जी की विशेष कृपा मिलती है। इस दिन भगवान गणेश जी के बीज मंत्र का ओम गम गणपते नमः, इस मंत्र का जो भी व्यक्ति श्रद्धापूर्वक अधिक से अधिक जाप करता है उसकी मनोकामनाएं शीघ्र पूरी हो जाती है। उसके जीवन में आने वाले समस्त विघ्न, संकट, बाधाएं भगवान गणेश जी की कृपा से पूर्ण हो जाते हैं। तो इस प्रकार मंत्र आदि का उच्चारण करने के पश्चात सभी जनों में प्रसाद वितरण करना चाहिए। साथ ही विधिवत गणेश जी की पूजा अर्चना करना चाहिए। पर प्रसाद वितरण करने के पश्चात स्वयं फलाहार ले लेवें या दिन भर आप व्रत रखें तो शाम को एक टाइम भोजन कर सकते हैं, अथवा फलाहार यदि लेना चाहें तो शाम के समय आप फलाहार ले सकते हैं। तो इस प्रकार से श्रद्धा भक्ति पूर्वक जो भी स्त्री पुरुष इस व्रत को धारण करेंगे, भगवान गणेश जी की विशेष कृपा उनको मिलेगी। उनके जीवन में आने वाले तमाम विघ्न, संकट, बाधाएं भगवान गणेश जी की कृपा से दूर होंगे। जो भी मना मनोकामना उनकी होगी वह भगवान गणेश जी की कृपा से पूर्ण हो जाएगी। तो मित्रों, आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।